परिचय। कुश की स्कूल बस आज फिर से छूट गई है। उसकी माँ उससे बहुत नाराज़ हैं। कुश इस समस्या का कारण जानता है। वो घड़ी में समय नहीं देख पाता है। इस वजह से उसे रोज़ाना देरी हो जाती है। लेकिन आज उसने अपना मन बना लिया है कि वो आज समय देखना ज़रूर सीखेगा, जिससे उसकी स्कूल बस कभी नहीं छूटेगी। बच्चों, क्या कुश की तरह ही आपको भी समय देखना नहीं आता? तो चलिए आज हम इस अध्याय में समय के ही बारे में विस्तार से जानेंगे। आओ सीखें। समय बताने के लिए घड़ी का उपयोग करना, सप्ताह के दिनों के नाम बताना, एक वर्ष के महीनों के नाम बताना, प्रत्येक महीने में दिनों की कुल संख्या को पहचानना। घड़ी। इस घड़ी की ओर देखें। घड़ी का दिखने वाला हिस्सा उसका चेहरा यानी फेस कहलाता है। इसमें एक डायल होता है। डायल में बारह समान भाग होते हैं। ये भाग संख्या एक से बारह तक होते हैं। घड़ी के दो हाथ होते हैं। बड़ा हाथ मिनट वाला हाथ कहलाता है। ये समय को मिनट में बताता है। छोटा हाथ घंटे वाला हाथ कहलाता है और ये समय को घंटे में बताता है। कुछ घड़ियों में तीसरा हाथ भी होता है। ये घड़ी का सबसे पतला और लंबा हाथ होता है। ये सेकंड वाला हाथ कहलाता है। ये समय को सेकंड में बताता है। समय देखना। इस घड़ी को देखें। इसके चेहरे पर मिनट तथा घंटे के हाथों की स्थितियों पर गौर करें। मिनट वाला हाथ बारह की तरफ़ और घंटे वाला हाथ आठ की ओर इशारा कर रहा है। इसका मतलब है कि आठ बज रहे हैं। अब दूसरी घड़ी को देखें। इसका मिनट वाला हाथ बारह की तरफ़ और घंटे वाला हाथ चार की तरफ़ इशारा कर रहा है। इसका मतलब है कि चार बज रहे हैं। क्रियाकलाप। यहाँ एक क्रियाकलाप दिया हुआ है, जो कि आपको समय की अच्छी प्रकार से पहचान करने में सहायता करेगा। समय को जानने के लिए घड़ियों के ऊपर अपने माउस को ले जाएँ। दिन, सप्ताह, महीने, वर्ष। समय को दिनों, सप्ताहों, महीनों तथा वर्षों में भी मापा जा सकता है। एक सप्ताह में सात दिन होते हैं। ये इस प्रकार हैं। रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार तथा शनिवार।
एक महीने में चार सप्ताह होते हैं। एक वर्ष में बारह महीने होते हैं। ये इस प्रकार हैं। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। इनमें से सात महीनों में से प्रत्येक में इकतीस दिन होते हैं। ये महीने इस प्रकार हैं। जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर और दिसंबर। चार महीनों में प्रत्येक में तीस दिन होते हैं। ये इस प्रकार हैं। अप्रैल, जून, सितंबर और नवंबर। फरवरी एकमात्र ऐसा महीना है जिसमें 28 या 29 दिन होते हैं। ऋतुएँ। एक वर्ष में चार ऋतुएँ होती हैं। ये शीत, बसंत, ग्रीष्म, शरद यानी पतझड़ होती हैं। शीत ऋतु में हम स्वयं को गर्म बनाए रखने के लिए ऊनी कपड़े पहनते हैं। बसंत ऋतु में फूल खिलते हैं। ग्रीष्म ऋतु गर्म होती है। शरद ऋतु में पेड़ अपने पत्ते गिरा देते हैं। घटनाओं की अवधि। विभिन्न घटनाओं के पूरा होने में अलग अलग समय लगता है। 100 मीटर की दौड़ 10 सेकंड से भी कम समय में पूरी हो जाती है। एक फुटबॉल मैच समाप्त होने में दो घंटे का समय लगता है। एक क्रिकेट मैच समाप्त होने में पूरा दिन लग जाता है। आओ खेलें। दिनों की सही संख्याओं को उठाकर उनके महीनों के सामने रखें। हमने क्या चर्चा की? एक घड़ी के तीन हाथ होते हैं। सेकंड वाला हाथ, मिनट वाला हाथ और घंटे वाला हाथ। एक वर्ष में बारह महीने होते हैं। एक महीने में चार से पाँच सप्ताह होते हैं। एक सप्ताह में सात दिन होते हैं।